हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम बनाने वाले हैं बचे हुए कपड़े से डिजाइनर sharara kurti. तो ये मैंने अभी हाल ही में एक पंद्रह से सोलह साल की लड़की के लिए ड्रेस बनाई थी haldi special. उसी में से ये बची हुई लेस और बचा हुआ फैब्रिक है, तो उसी से आज हम स्मॉल गर्ल के लिए sharara kurti क्रिएट करेंगे haldi special. तो ये देख सकते हैं, इससे मैं ऊपर टॉप पार्ट के, टॉप पार्ट के लिए कटिंग करूँगी कुर्ती के लिए, और वो जो दूसरा फैब्रिक था हमारा उससे मैं नीचे का शरारा क्रिएट करूँगी। तो यहाँ हम लेंथ नाप लेंगे पहले, जितना भी हमें ऊपर टॉप पार्ट के लिए फैब्रिक चाहिए उतना हम नाप लेंगे, और उसी के ही अकॉर्डिंग हम जो हमारा बचेगा फैब्रिक उसकी हम नीचे टॉप पार्ट में लेयर बना देंगे। तो यहाँ पे मैं विड्थ ले रही हूँ यहाँ पे एट इंच। तो एट इंच मैंने ये फोर फोल्ड करके फैब्रिक रखा है, तो उतना मैंने फैब्रिक कट कर लिया है। अब जो बचा हुआ कपड़ा है इसको मैं दो पार्ट में डिवाइड कर लूँगी। दो पार्ट में डिवाइड करने के बाद हम इसको, ये जो प्लेन वाला भाग है उसको हम नीचे से फोल्ड कर देंगे। अब इसकी जो विड्थ है इसकी है ट्वेल्व इंच और इसकी लेंथ है थर्टी इंच, यानी तीस इंच और बारह इंच। अब जो हमारा फैब्रिक था उसको हम यहाँ पे फोल्ड फोल्ड करके रख लेंगे। जितनी हमें लंबाई चाहिए होगी उतनी हम लंबाई मार्किंग कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं ट्वेल्व इंच पे मार्किंग कर रही हूँ, ट्वेल्व इंच इसकी लेंथ ले रही हूँ टॉप पार्ट की। तो यहाँ पे जो बचा हुआ फैब्रिक है, एक्स्ट्रा फैब्रिक है, उसको हम कट करके हटा देंगे। अब यहाँ पे गले की मार्किंग करेंगे। गले की जो विड्थ ले रही हूँ मैं ढाई इंच ले रही हूँ और लेंथ मैं यहाँ पे फोर इंच ले रही हूँ। तो इस तरह से हम मार्किंग कर लेंगे गले की। शोल्डर मैं यहाँ पे थ्री इंच के ले रही हूँ क्योंकि स्लीवलेस बना रही हूँ, इसलिए मैं शोल्डर मैंने यहाँ पे थ्री इंच के लिए है। आर्मोल मैंने फाइव पॉइंट फाइव इंच के लिए है। शोल्डर पे मैं आर्मोल की तरफ हल्का सा डाउन करते हुए नीचे से तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। यहाँ पे आर्मोल की भी कटिंग कर लेंगे। जहाँ जहाँ हमने मार्किंग की है इसको हम कट कर लेंगे। फिर हम अब इसका अस्तर भी कट कर लेंगे। तो इसकी टॉप पार्ट की हमारी कटिंग हो चुकी है, देख सकते हैं आप। और ये हमारा नीचे का फैब्रिक है, इसकी हम प्लेट डालते हुए अटैच करेंगे। तो इसकी टोटल लेंथ है ट्वेंटी टू इंच, क्योंकि जो जो हमारा नीचे वाला फैब्रिक है प्लेन वाला, इसको हम फोल्ड कर देंगे तो कुर्ती की हमारी लेंथ ट्वेंटी टू इंच आएगी। अब हम इसका इसी के अकॉर्डिंग अस्तर भी इसका कट कर लेंगे। अब शरारा कट करेंगे हम यहाँ पे। तो मैंने जो छोटी लेयर वाला फैब्रिक था इससे हम शरारा का ऊपर वाला आसन वाला पार्ट कट करेंगे। तो यहाँ पे लेंथ जो उसकी मैं, मैं लेंथ ले रही हूँ, मैं यहाँ पे सॉरी जो विड्थ ले रही हूँ मैं यहाँ पे टेन इंच लूँगी। तो यहाँ पे हम लेंथ ले रहे हैं इसकी फिफ्टीन इंच ले रहे हैं और विड्थ मैं यहाँ पे टेन इंच ले रही हूँ। तो ऊपर से जो हमारा ऊंचा नीचा फैब्रिक है इसको हम कट करके हटा देंगे। अभी देख सकते हैं। तो यहाँ पे ट्वेल्व इंच पे हम मार्किंग कर लेंगे।
तो इसकी टोटल विड्थ फिफ्टीन इंच है, लेंथ इसकी फिफ्टीन इंच है। तो ट्वेल्व इंच पे मैंने आसन की मार्किंग कर ली है, डेढ़ इंच मैंने गहराई ली है आसन की और नीचे की साइड तीसरी लाइन ड्रॉ करते हुए इसकी हम कटिंग कर लेंगे। अब हम इसके शरारा के नीचे की लेयर कट करेंगे। तो जो बचा हुआ फैब्रिक है इसको हम इस तरह से फोल्ड करके रख लेंगे। अब इसकी लेंथ ले लेंगे हम एटीन इंच यानी अठारह इंच। अठारह इंच पे हम मार्किंग करते हुए जितना भी हमारा सेपरेट फैब्रिक है उसको हम कट करके निकाल लेंगे। और इसकी हम शरारा में नीचे से लेयर बनाएंगे। तो टोटल जो हमारी शरारे की लेंथ होगी ये होगी थर्टी टू इंच, बत्तीस इंच। और जिस जो हमने फैब्रिक इसमें नीचे लेयर में अटैच कर रहे हैं इसकी लंबाई है फिफ्टी टू इंच। तो इस तरह से मैंने देख सकते हैं शरारा के लिए भी नीचे से अस्तर कट कर लिया है। शरारा का जो अस्तर हमें कट करना है नीचे से बिल्कुल प्लाजो की तरह सेम हमें कट करना है और सिलाई करनी है। उसके बाद हम शरारा में अटैच करेंगे। तो ये देख सकते हैं इसकी कटिंग हो चुकी है और अस्तर ऊपर टॉप वाले पार्ट की भी अस्तर की कटिंग कर ली है। अब यहाँ पे मैंने अस्तर पे टॉप वाले पार्ट को उल्टा रखा है, अंदर की साइड सीधी साइड रखी है और यहाँ पे हम गले में इसकी सिलाई लगा लेंगे। गले में सिलाई लगाने के बाद हम इसके दोनों साइड से आर्म होल पर भी सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरह से हम इसकी कटिंग करेंगे। छोटे छोटे से नॉचेस लगा लेंगे यहाँ पे। गले पे सिलाई करने के बाद, कटिंग करने के बाद हम इसमें दोनों आर्म होल से सिलाई लगा लेंगे। इसमें सिलाई लगाने से हमें क्या होगा कि हमें कोई भी एक्स्ट्रा और भी पट्टी इसमें अटैच करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उल्टी साइड हम सिलाई लगा के जब इसको सीधा करेंगे तो हमारा ऑलरेडी फिनिशिंग के साथ आर्म होल इसका कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको हम कट करके हटा देंगे। अब इसको हम सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद हम इसको बराबर से पहले सेट कर लेंगे, फिर इसमें हम टॉप स्टिचिंग लगा लेंगे चारों तरफ से। तो यहाँ पे हम इसमें टॉप स्टिचिंग लगा लेंगे। टॉप स्टिचिंग लगाने के बाद चारों तरफ से हमें इसी तरह अपना ऊपर का दूसरा पार्ट भी रेडी कर लेना है। इसी तरह गले पे सिलाई लगा के तो ये मैंने दूसरा पार्ट भी रेडी कर लिया है। अब हम दोनों के ऊपर से शोल्डर अटैच कर लेंगे। शोल्डर अटैच करने के बाद हम इसको इस तरह से मैंने फोल्ड करके रखा है सीधी साइड पे। और यहाँ पे सेंटर से हमने इस तरह से मार्किंग करते हुए इसमें एक सेंटर से मैं लाइन ड्रॉ कर दी है। अब इसको हम पलटते हुए दूसरी साइड भी छाप लेंगे और उस पर भी हम डार्क मार्किंग करते हुए इसमें जो हमने पतली वाली लेस बताई थी आपको, ये वाली हम लेस इसमें अटैच करेंगे। तो इसकी हम दो लेयर लगाएंगे। अभी मैं पहली लेयर लगा रही हूँ। तो बहुत इजी गला मैं बना रही हूँ यहाँ पे।
तो इस तरह से एक लेयर लगाने के बाद हम इसमें दूसरी भी लेयर लगा लेंगे और इसमें हम गोल्डन बटन का भी यूज़ करेंगे आगे। तो यहाँ पे एक लेयर हमारी लग चुकी है। अब यहाँ पे इसी तरह हम अंदर की साइड से दूसरी लेयर भी लगा लेंगे। ये दूसरी लेयर भी लग चुकी है और इस तरह से तीन बटन हमें लेके इसमें सेंटर में फिक्स कर देना है। तो इस तरह से कुछ हमारा हमारा गला दिखेगा। अब जो नीचे लेयर के लिए, फ्लेयर के लिए जो मैंने फैब्रिक लिया था, अस्तर और हमारा मेन फैब्रिक दोनों को हम आपस में अटैच कर लेंगे सिलाई लगाते हुए। दोनों को अटैच करने के बाद अब हम दोनों को नीचे से फोल्ड कर लेंगे। जो हमारा प्लेन वाला पार्ट है उसको हम फोल्ड कर लेंगे और अस्तर वाले पार्ट को भी हम नीचे से फोल्ड कर लेंगे। तो मैंने देख सकते हैं नीचे से इसको फोल्ड कर लिया है दोनों पार्ट्स को। थोड़ा सा हमारा साइड से आगे से ज़्यादा था तो उसको हम कट करके हटा दे रहे हैं, यहाँ पे बराबर सेट कर ले रहे हैं। अब नीचे से हमने इसको फोल्ड कर दिया है दोनों फैब्रिक को। अब नीचे हमारा नीचे फ्लेयर वाला फैब्रिक रखा है, ऊपर हमें टॉप वाला रखना है, अंदर की साइड दोनों की सीधी साइड रखनी है। अब यहाँ पे जो हमारा फ्लेयर वाला फैब्रिक है जिससे हमें घेरा क्रिएट करना है टॉप वाले पार्ट में, उसमें हम इस तरह से प्लेटें डालते जाएंगे और अपना टॉप वाला पार्ट उसी में अटैच करते जाएंगे। इसी तरह से प्लेटें डालना है हमें, इसी तरह से वो टॉप वाला पार्ट अटैच करना है। तो इसी तरह से हम आगे और दोनों दोनों पार्ट्स में, आगे पीछे दोनों पार्ट्स में इसी तरह से घेरा क्रिएट कर लेंगे प्लेट डालते हुए। इसी तरह हमें कंप्लीट कर लेना है। कंप्लीट करने करने के बाद हमें दोनों में सिलाई लगानी है। छोटी बड़ी प्लेट आप जैसी भी आपको पसंद हो वैसी आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ बड़ी बड़ी प्लेट डाली है, देख सकते हैं दोनों साइड मैंने अटैच कर लिया है घेरा। अब यहाँ पे हमें साइड से पकड़ते हुए आर्म आर्म होल से पकड़ते हुए अंदर की साइड सीधी साइड रखनी है और जॉइंट पे जॉइंट मिलाते हुए यहाँ पे हमें सिलाई लगा लेनी है। कमर के, के थोड़ी दूर पे तो हम चारों पार्ट्स को मिलाते हुए लगाएंगे। उसके बाद मैंने अस्तर पार्ट को छोड़ते हुए मेन फैब्रिक में लगा लिया है। फिर कमर वाले पार्ट से स्टार्ट करते हुए अब हम मेन फैब्रिक को अंदर ही रखेंगे। फिर मैंने अस्तर वाले पार्ट्स में सिलाई लगा ली है। इसी तरह हमें दूसरी साइड भी सिलाई लगा लेनी है। दोनों साइड सिलाई लगाने के बाद हम नीचे घेरे में ये चौड़ी वाली लेस लगा लेंगे। तो मैंने नीचे भी कंप्लीट कर लिया है, देख सकते हैं ये टॉप वाला पार्ट हमारा बन चुका है। अब जो हमने नीचे के लिए अस्तर लिया था उसमें हमें मार्किंग और कटिंग करनी बाकी थी। तो यहाँ हमें इस तरह से इसमें जो हमने कट किया था पार्ट उसके अकॉर्डिंग मार्किंग कर लेंगे। नीचे से चौड़ाई मैंने एट इंच ली है और उसी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर तिरछी लाइन ड्रॉ करते हुए जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको कट करके हटा देना है। बहुत ही इजी प्रोसेस है फ्रेंड्स, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एक ही बार में आप बहुत ईजी तरीके से बना सकते हैं। अब यहाँ पे हमें दोनों फैब्रिक को मिलाते हुए आसन में सिलाई लगाने ली है। आसन में सिलाई लगाने के बाद हम उधर साइड भी, दूसरी साइड भी हम आसन में सिलाई लगा लेंगे।
तो यहाँ आसन की सिलाई जो कंप्लीट हो चुकी है हमारी, अब हम इसके नीचे मोहरी में सिलाई लगाएँगे। तो दोनों मोहरी हम यहाँ पे फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा लेंगे, जितना हमने मार्जिन दिया था उसी के अकॉर्डिंग। तो अस्तर को हमें जो हमारा मेन फैब्रिक है शरारा का, उससे हमें अस्तर के पार्ट्स को छोटा ही रखना है, जिससे कि हमारा अस्तर दिखे नहीं। तो मैंने ऑलरेडी अस्तर एक से डेढ़ इंच छोटा काटा था। अब यहाँ पे हम फोल्ड करते हुए सिलाई लगा ली है हमने। अब सेंटर से दोनों पार्ट्स को पकड़ते हुए हम सेंटर पे भी सिलाई लगा लेंगे। आसन वाले पार्ट्स को आसन से मिलाते हुए यहाँ पे हम सिलाई लगाते जाएँगे। तो इस तरह जो हमारा जो अस्तर वाला पार्ट्स था वो ही इस तरह से कंप्लीट कर लेना है और इसको साइड में रख देंगे। अब हमें जो हमारा मेन फैब्रिक था उसके आसन स्टिच कर लेने हैं यहाँ पे। तो ये हमने आसन स्टिच कर लिए हैं मेन फैब्रिक के। अब यहाँ पे जो हमने नीचे फ्लेयर के लिए, शरारा के लिए फैब्रिक कट किया था, उसको नीचे रखते हुए और यहाँ पे उसकी प्लेटें डालना है छोटी छोटी सी, जैसी आप डालना चाहते हैं। मैं इसमें छोटी छोटी सी प्लेटें डाल रही हूँ। आप अगर आप गैदरिंग करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग। तो मैं यहाँ पे प्लेटें डाल रही हूँ। तो इस तरह से हम प्लेटें डालते जाएंगे और यहाँ पे सिलाई लगाते जाएंगे। इसी तरह हमें एक पैर का घेरा कंप्लीट करना है, उसके बाद दूसरे पैर का भी घेरा कंप्लीट कर लेना है। इसी तरह से छोटी छोटी सी प्लेटें डालते हुए फिनिशिंग के साथ हम अपनी सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा, समझ में आ रहा होगा। अगर आप पे कुछ डाउट हो तो हमें कमेंट करके आप हमसे क्लियर ही पूछ सकते हैं, अगर जो आपको समझ में ना आए फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एक साइड का घेरा इसमें अटैच कर लिया है। अभी हमें दूसरी साइड का भी घेरा इसी तरह सेम प्रोसेस से अटैच कर लेना है। तो ये मैंने दोनों साइड का जो घेरा है इसमें अटैच कर लिया है। अब हमें इसको अंदर की साइड सीधी साइड रखते हुए यहाँ से सेंटर से दोनों लेयर को मिलाते हुए इसमें सेंटर से सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ से हम सेंटर से सिलाई लगाएंगे इसमें और इसी तरह से हम ऑल ओवर आसन मिलाते हुए और जो हमारी सिलाई वाले जॉइंट हैं उनको आपस में मिलाते हुए, कोई भी हमारा जॉइंट ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स। तो इस तरह से हम आसन की सिलाई मिलाते हुए दोनों को सेंटर से स्टिच कर लिया है मैंने। अब नीचे से इसको हम फोल्ड करते हुए जो पतली वाली लेस थी उसको हम अटैच कर लेंगे। तो यहाँ मैंने नीचे से इसको फोल्ड कर लिया है और पतली वाली लेस भी इसमें अटैच कर ली है। अब हम अपने शरारा वाले पार्ट्स को सीधा कर लेंगे और हमने अस्तर वाले पार्ट्स को भी सीधा कर लिया है। अब अस्तर वाले पार्ट्स के दोनों पैर पकड़ते हुए हमें इसके अंदर पुश करना है अंदर डालते हुए जो आसन वाले पार्ट है उसमें हमें मिलाते हुए, सिलाई वाले पार्ट में सिलाई वाले पार्ट को मिलाते हुए इसको ऊपर किनारे से आपस में दोनों को सिलाई लगाते हुए आपस में जॉइंट कर लेना है। इस तरह से हम ध्यान रखें आपका जो आसन वाले दोनों पार्ट्स हैं तो अस्तर के दोनों पार्ट्स से जॉइंट से अटैच होना चाहिए। अब यहाँ पे एक बार फोल्ड करेंगे, दोबारा फोल्ड करते हुए इस तरह से नेफा बना लेंगे हम। जितनी हमारी चौड़ी इलास्टिक है उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे नेफा बनाएँगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं हम डबल फोल्ड करते हुए एक बार पहले मैंने हल्का सा फोल्ड किया है, हाफ इंच इतना, तो उसके बाद मैंने एक और बार फोल्ड करते हुए यहाँ पे जितनी हमारी इलास्टिक है उससे हल्का सा चौड़ा हमें नेफा बनाना है, जिससे कि आसान तरीके से हमारी इलास्टिक इसमें जा सके, सेट हो सके। फिर उसके बाद हम एक सिलाई और सेंटर में लगा देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा मैंने जगह रखी है इलास्टिक डालने के लिए। अब इलास्टिक की जो लेंथ है वो मैंने ट्वेंटी वन इंच ली है। आप जिसके लिए बना रहे हैं उसकी कमर के ही अकॉर्डिंग इलास्टिक लें। तो यहाँ मैंने सेफ्टी पिन की हेल्प से इसको इलास्टिक को हम इसमें डालेंगे और इसको निकालते हुए आपस में सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद हम इसको खींचते हुए इलास्टिक को सेट कर लेंगे। जब हमारी इलास्टिक एकदम से सेट हो जाएगी तो जो हमारा ओपन वाला पार्ट था शरारा में, उसमें हमें इसमें सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पे सिलाई लगाते हुए उसके बाद हम इसके सेंटर में खींचते हुए सिलाई लगा लेंगे। एक हमें इलास्टिक को खींचना है और उसमें सिलाई लगाते जाना है। तो इसी तरह से हमें अपना शरारा कंप्लीट कर लेना है। तो ये हमारा शरारा कंप्लीट हो चुका है, देख सकते हैं फुल घेर वाला शरारा हमारा बन चुका है। और ये हमारी कुर्ती ऊपर की देख सकते हैं। ये मैंने आठ साल की लड़की के लिए बनाया है फ्रेंड्स। आठ साल की, सात आठ साल की लड़की को बराबर ये आ जाएगा। ऊपर मैंने बटन भी लगा दी हैं तीन, और इसके लिए मैंने ये बेल्ट भी ग्रीन कलर की बनाई है, उसमें डोरी और इस तरह से टसल्स भी लगा दिए हैं। तो ये बचे हुए कपड़े का मैंने यूज़ किया फ्रेंड्स। अगर आप भी ड्रेस बनाते हैं, घर में कपड़ा बच जाता है तो आप भी इस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। और अगर कपड़ा नहीं बचा है तो आप अपनी किसी के लिए बनाना चाहते हैं, बेटी के लिए, किसी के लिए बनाना चाहते हैं तो कपड़ा लाकर भी आप इस तरह से बना सकते हैं भी फ्रेंड्स। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा फ्रेंड्स। अगर भी कुछ डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मेरे चैनल पे इसी तरह के cuttingstitching के वीडियो आपको आपको देखने के लिए मिलेंगे, तो जुड़े रहें हमारे चैनल से। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स, और ज़्यादा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत, जय हिंद।